नमस्का दोस्तों सुवागत है आप सभी का रूइटवेजर यूट्यूब चानल में नेक्स्वेब मल्टिमीडिया एक और नया करके गेम लेके आया है जिसका नाम है WCC Rivals तो इस वीडियो में हम बात करेंगे इस गेम के फीचर्स के बारे में साथ इसाथ गेम प्ले दिखाऊंगा और पता लगाएंगे क्या ये गेम WCC 2 और Railgate 18 से बहतर है और साथ इस वीडियो में आप लोग को बताऊंगा कहां से और कैसे इस गेम को डाउनलोड करना है तो जल्दी से इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं So guys मेरे गेम को इस्टाल करके ओपें कर लिया है ये है गेम का लॉबी सबसे पहले आप लोग को बता देता हो कि इस गेम को आप कहां से डाउनलोड कर सकते हो तो इस वीडियो के description में आप लोग को APK और OBB फाइल का download link बिल जाएगा इस game का और वीडियो के last में आप लोग को बताऊंगा कि उस APK फाइल और OBB फाइल को कैसे set करना है इस वीडियो को last तक जरूर देखेगा अगर आपको इस game को सई से install करके खेलना अपने phone में तो आप बात करते हैं इस game के features के बारे में सबसे पहले आप सभी भाईयों को एक बात clear करना चाओंगा यह एक real time multiplayer game है यानि कि यह चलेगा internet के मदद से और जिस team के खिलाब आप खेलोगे उस team को real में कोई बंदा कंट्रोल कर रहा होगा यानि कि इस game को खेलने में बहुत ज़्यादा मज़ा आने वाला है और यह game बहुत ज़्यादा challenging होने वाला है बहुत दिनों से mobile users wait कर रहे थे कि कोई ऐसा cricket game आ जाए जिसमें real time multiplayer हो और finally वो game आ गया है और यह सब possible हुआ है next web multimedia के मदद से तो यह है real time multiplayer game ओके तो आप बात करते हैं इस game के features के बारे में तो दोस्तो यह game का home screen home screen को काफी normal और simple रखा है मेरे को काफी ज़्यादा पसन आया चारी option आप लोगों को देखने को मिलेगा home screen में सबसे पहला option है team name team name में जैसे आप click करोगे अपने team का जो logo है उसको change कर सकते हो उसका background color भी आप change कर सकते हो साथी साथ आपना जो team है उसका name भी आप change कर सकते हो अगर आप चाहे तू अगर नहीं चाहते तो कोई बात नहीं दूसरा option है play जैसे आप play में click करोगे match start हो जाएगा gameplay आपको वीडियो के last में दिखाऊँगा तीसरा option है my squad में जैसे ही आप click करोगे दोस्तो आपका जो team का jersey है उसका color आप change कर सकते हो और साथी साथ my squad में click करके दोस्तो आपना जो 11 team आप create कर सकते हो अपने हिसाब से आप 11 खिलाड की नाम रख सकते हो तो वो आप change कर सकते हो और चोथा option है दोस्तो practice में जैसे ही आप click करोगे यहाँ पे betting और bowling आप practice कर सकते हो practice करने से obviously आप लोगों को बहुत ज्यादा helpful होने वाला है तो अब जल्दी से gameplay करते हैं प्ले में हम click करके आप लोगों को इस game का gameplay दिखाने वाला है gameplay दिखाने वाला हूँ तो दोस्तो जैसे आप play में click करोगे तो इस तरह का option आप लोगों को देखने को मिलेगा जैसे मैंने आप लोगों को बताएं ये एक real time multiplayer game है तो किसी को वो search करेगा अगर कोई online है तो उसके साथ हमारा match होगा तो एक बंदा online है उसके साथ मेरा match हो गया है और मेरे कहाल से ये सिर्फ और सिर्फ 2 over का match होने वाला तो उसका playing 11 आप देख सकते हो यलगार उसका टीम का नाम है और मैंने अपना टीम का नाम फिलहाल कुछ नहीं रखा और मैंने अपने players का नाम भी कुछ दिया नहीं तो लेकिन आप दे सकते हो जैसे मैंने आप लोगों को गेम में बताया और WCC2 और Real Cricket 18 उस तरह का graphics, mixed graphics आप लोगों को देखने को मिलेगा हाला कि यह जो game है बहुत ज्यादा colorful आप लोगों को देखने को मिलेगा मेरे कहल से opinion ने जीत के क्या किया I really don't know मेरे कहल से batting करने का ही फैसला किया है उसने तो उसने अपना basement चूज कर लिया है तो इस तरह का और साथ ही साथ इसमें एक बहुत ही बड़ा feature है दोस्तो यहाँ पे अब जब क्या बोलते गेम खेल रहे होते होंगे उसमें आपने जो है emojis भी आप भेज सकते हो तो मैं अपना एक bowler set करता हो और bowling कराता हो कि यहाँ पे आप देख सकते हो जैसे पहला है यहाँ पे आप जब आप गेम खेल रहे हो तो आप इसको जो है emojis भी भी भेज सकते हो तो यह एक funny type का है और इसमें मैंने एक दो गेम ओरेडी खेल चुका हूँ दोस्तो इसमें आपको जो है DRS features भी देखने को मिलता है तो कुछ दो एक bowl का gameplay आप लोगों को दिखा दूँगा तो लेकिन इसमें दोस्तो एक problem वाली बात यह दोस्तो जब आप game खेल रहे होते होंगे उस समय आप back में नहीं जा सकते हो जब तक आप यह पुरा गेम complete नहीं करोगे तब तक back नहीं जा सकते है ओविसली यह एक multiplayer game है फिर भी मेरे ख्याल से बंदे को कोई काम पड़ जाता है तो उसके लिए आपको पूरी तरह से home screen में ही जाना पड़ता है तो real time में दोस्तो मैं अभी bowling करा रहा हूं और जो आगे bestman खेल रहा मेरे सामने उस bestman को real में कोई बंदा कंट्रोल कर रहा तो यह एक real time multiplayer game है बहुत ज्यादा मजा आने वाला जैसे कि मैंने आप लोग को बताया और आप लोग को यह game जरूर ट्राइ करना चाहिए हाला कि इस game में अभी कुछ bugs आप लोग को देखने को मिलेगा जै जाले कि यह थोड़ा सा colorful game है और में कुछ बोलने वाला था दोस्तो इसमें आप लोग को commentary नहीं देखने को मिलेगा और नए और नए modes नहीं देखने को मिलेगा जैसे कि one day हो गया T20 हो गया इस तरह कोई भी modes नहीं देखने को मिलेगा यह सिर्व एक real time multiplayer game है यानि कि आप opinions क के साथ खेल सकते हो real time दोस्तो graphics आप लोगों ने देख लिया gameplay आप लोगों मैंने दिखा दिया shots आप लोगों मैंने आप दिखा दिया अब मैं आप लोगों दिखा देता हो इस game को जो आप लोगों ने APK और OBB file download किया है video के description में मैंने download link दिया है उसको download आप लोगों ने क APK और OBB file का download link आपको इस video के description में मिल जाएगा ये भी बता देता हो कि इसको कैसे download करना है तो इस link को आप video के description में जो link दिया गया है उसको आप open कीजे तो इस तरह का आप लोगों को देखने को मिलेगा I am not a robot में आप लोगों को click करना पड़ेगा और जब तक ये हरा नही हो जाता जैसे ये 8 second complete हो जाएगा दोस्तों यहाँ पे get link करके हरा रंग का आएगा यहाँ पे आप लोगो click करना है तो इसके बाद यहाँ पे एक screen आएगा जिसमें download लिखावा आएगा सिंपली आपको यहाँ से download करना है तो इसी तरह से दूसरा file भी आप लोगो download करना है वो साइथ मेरे कहाल से 26 MB का है यह 78 MB का OBV file है और दूसरा जो APK file है वो 26 MB का file है तो दोनों ही APK और OBV file को इस तरह से आप लोगो download करना है तो डाउनलोड करने के बाद आप लोगो यहाँ पे जाना है दोस्तों आपने file manager में जाना है file manager में जाने के बाद यहाँ पे download folder में ज सकता है तो आप लोग Google Chrome ही यूज करना है तो दोनों फाइल डाउनलोड करने के बाद download folder में जाहिए और download folder जाने के बाद सबसे पहले आप लोगो क्या करना है APK file इंस्टोल करना है WCC reveals का APK file आप लोगो इंस्टोल करना है तो इंस्टोल करने के लिए वेट कीज़े जब त यहां से copy करने के बाद यहां पर back जाना है बैक जाने के बाद दोस्तो एक Android folder होता है जरूर यहां पर इस लिस्ट में आपको एक Android folder मिल जाएगा जैसे कि यह रहा Android folder मेरे यहां आपको भी Android folder जरूर मिल जाएगा तो इसको Android folder को आप open कीजे जैसे आप Android folder को open करोगे एक OBB करक क्लिक करते हैं और यहां पे दोस्तों आप लोगों को लिखना है com.nextnext wavav.wccrivals दोस्तों यह आप लोगों को लिखना है इस नाम से एक folder create करना है फिर ok में क्लिक करना है अब इस folder को open करना है जिस folder को आप लोगों ने जो उन सा नया folder बनाया है उस folder को open करना है यहां पे वो file paste कर देना है जो हमने obv file वहां से copy किया था इसको paste कर देना है तो दोस्तों हो गया simple सा अब दोस्तों आप notice करोगे आपके phone में वो game आ गया है जैसे कि आप देख सकते हो यहां पे wcc rivals अब इसको हम open करेंगे तो हमारा game जो है open हो जाएगा तो इस तरह से आप game को download करके open download करके install करके अपने phone में खेल सकते और साथ ही साथ game का graphics आप लोगो दिखा दिया है और यह game आप लोगो एक बार download करके install करके खेलना ज़रूर चाहिए क्योंकि cricket के दिवाने हर कोई है इंडिया में और यह एक real time multiplayer game है यानि कि आप अपने जो सामने खेल रहा होगा और सच में कोई बंदा खेल रहा होगा तो काफी interesting यह game होने वाला है और आप लोगो ज़रूर एक बार try करना चाहिए अगर आप लोगो कुछ समझ में नहीं आया तो इस वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर पूछ सकते हो और कैसा लगा आपको यह वीडियो प्लीज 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 कमेंट करके बताईएगा अगर अच्छा है तो लाइक कीजएगा और अगर आप चाहते हो फ्यूचर में और भी किर्केट रिलेटेड वीडियो में अपलोड करूँ तो इस वीडियो को शेर भी कीजएगा बाई मिलते अगले वीडियो में दिस साजे साइनिंग आफ अगर बाई मिलते वीडियो में आप चाहते है तो इस वीडियो में आप चाहते है